नमस्कार। यदि आपसे कहा जाए कि एक थाना ऐसा है जिसे मुर्गे चला रहे हैं तो पहले तो आपको विश्वास ही नहीं होगा, और अगर हो भी गया तो आप तुरंत सवाल करेंगे कि मुर्गे कैसे थाना चला सकते हैं। तो आइए इस सच्चाई से पर्दा हटाते हैं। लेकिन हाँ, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा लें, जिससे जो भी वीडियो मैं इसमें डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो आइए बात करते हैं एक ऐसे थाने की जिसे मुर्गे चला रहे हैं। दरअसल ये थाना है उत्तर प्रदेश में बस्ती जिले का कप्तानगंज। इस थाने में हर तरफ बेखौफ होकर मुर्गे घूमते रहते हैं। मजाल क्या है कि कोई उन्हें हाथ भी लगा दे। यहाँ आपको पुलिसकर्मियों से अधिक मुर्गे दिखाई पड़ेंगे। दरअसल थाने में घुसने से पहले ही आपको आगाह कर दिया जाता है कि आप किसी मुर्गे को हाथ नहीं लगाएंगे। इन मुर्गों के खाने पीने से लेकर सुरक्षा तक की पूरी जिम्मेदारी पुलिसकर्मियों की है। अब इसके पीछे भी बड़ी कहानियां हैं और कुछ कहानियां तो बड़ी दिलचस्प हैं। स्थानीय लोग बताते हैं कि यहाँ मुर्गे अंग्रेजों के ज़माने से रह रहे हैं। यहाँ जो भी थानेदार आता है वो उनकी देखरेख में लग जाता है। बताया जाता है कि 40 साल पहले यहाँ डीएन ओझा थानेदार बनकर आए थे। यहाँ आते ही उन्होंने मुर्गों को हटवा दिया। उसके बाद हुआ ये, रात में सोते समय उन पर कोड़े बरसते थे, कई बार तो वो बिस्तर से नीचे गिर पड़े। इसके बाद ओझा इतने डर गए कि उन्होंने ढेर सारे मुर्गे लाकर वहां छोड़ दिए, तब जाकर उनकी जान बची। एक कहानी और कही जाती है, एक और थानेदार यहाँ आए जिन्होंने एक मुर्गे को मारकर खा लिया। इसके कुछ ही दिन बाद उनकी पत्नी की मृत्यु हो गई। तब से यहाँ कोई मुर्गों को हानि नहीं पहुंचाता है। इस थाने की एक और ख़ास बात है कि इसके एक तरफ मंदिर है तो दूसरी तरफ शहीद बाबा की मज़ार है। जिले के एसपी बताते हैं कि यहाँ मंदिर और मज़ार पर लोग मन्नत मांगने आते हैं और जिनकी मन्नत पूरी हो जाती है वो जिंदा मुर्गा चढ़ाते हैं और यहाँ पर सालों से यही प्रथा चली आ रही है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद।